हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त नितेश, स्वागत है आपका नितेश एजुकेशन फोरम में। आज की वीडियो में हम भारत का भूगोल में भारत की मिट्टी इंडियन सोइल्स देखने वाले हैं। इसमें हम देखेंगे जलोढ़ मिट्टी, फिर kali mitti, lal mitti और लेटेराइट मिट्टी, इनको देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ अथवा एल्यूवियम उस मृदा को कहा जाता है जो बहते हुए जल द्वारा बहाकर लाया तथा कहीं अन्य जमा किया हो। यह भुरभुरा अथवा ढीला होता है। यह इंपॉर्टेंट है। जो बहते हुए जल के साथ बहाकर आई हो, जैसे नदियों में देखो जलोढ़ मृदा। ये पाए जाने वाले एरिया में आपको बता दूं, ये उत्तर भारत में पाई जाती है जलोढ़ मृदा। जैसे कि उत्तर भारत में पाई जाती है पंजाब, पंजाब से लेके जो गंगा नदी का डेल्टा है, गंगा नदी का डेल्टा, यहाँ पे ये जलोढ़ मृदा पाई जाती है। ये नदी के साथ, मतलब नदी अपने पर्वतों के पर्वत से जो बहते हुए आती है तो अपने साथ बहा के लेके आती है इसको, जलोढ़ मृदा को। जैसे आप ये नदी के बाजू में इसको देख सकते हैं, गंगा नदी के डेल्टा, यमुना नदी का डेल्टा में ये पाई जाती है। यह मिट्टी भारत में लगभग 22% क्षेत्र पर पाई जाती है। कितना प्रतिशत पर? 22% क्षेत्रफल पर पाई जाती है। नामकरण, इसका नाम जलोढ़ मृदा ही क्यों पड़ा ये देखते हैं। जलोढ़क शब्द जल से आया है। जलोढ़क कहने का अर्थ होता है जल प्रवाह द्वारा निर्मित, मतलब नदी अपने साथ बहाकर इसको लेके आती है, जल द्वारा प्रवाहित, जल के साथ ये प्रवाहित होता है। ये दो प्रकार की होती है जलोढ़ मृदा। कौन कौन सी? एक होती है बांगर, एक होती है खांदर। अब ये देखते हैं खांदर क्या क्या है। पुराने, जो पुराने जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहा जाता है। जो मिट्टी पुरानी हो चुकी है नदी के बाजू में पड़ी हुई, तो उसको कहते हैं जलोढ़ या बांगर। तथा नई, जो नदी नई अभी बहाकर आई है उसको बोलते हैं खांदर। पुराने को बोलते हैं बांगर और नदी को बोलते हैं खांदर। ये जलोढ़ मृदा के दो टाइप्स हैं। जलोढ़ मिट्टी उर्वरता, उर्वरता के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी मानी जाती है। उर्वरता मतलब पोषण, इसमें फसल बहुत अच्छी होती है। गंगा नदी के किनारे जैसे उत्तर भारत में फसल बहुत अच्छी होती है, वो क्यों होती है? क्योंकि ये जो मृदा होती है जलोढ़ मृदा, ये काफ़ी पोषण होती है, इसमें थोड़ी अच्छी खेती होती है। इसमें कौन कौन से जो फसल होती है वो होती है धान, गेहूँ, मक्का, तेलगन, तेलहन और दलहन, आलू आदि फसलें उगाई जाती हैं और ये अच्छी मात्रा में होती हैं। उत्तर भारत में ये सभी हैं, जैसे पक्का, जैसे मक्का, तिलहन, दलहन, आलू और जो बाकी फसलें हैं वो अच्छी होती हैं। किसके कारण? जलोढ़ मिट्टी के कारण, जैसे पंजाब, हरियाणा में पाई जाती है, उत्तर प्रदेश। तो चलिए नेक्स्ट, दूसरे काली मृदा, जिसको बोलते हैं ब्लैक soil. काली मृदा में क्या है, इसका निर्माण बेसाल्ट चट्टानों को टूटने से होता है। अभी बेसाल्ट चट्टानें कहाँ कहाँ है? तो यह है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा जो काली मृदा है वो महाराष्ट्र में पाई जाती है, महाराष्ट्र। दूसरा हम देखते हैं यह कर्नाटक में। तीसरा पाई जाती है गुजरात।
और चौथा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सबसे ज़्यादा पाई जाती है महाराष्ट्र में। ये डेल्टा जो चट्टानें होती हैं उनके टूटने से निर्माण होती है। इसमें क्या क्या होता है? इसमें आयरन होता है, चूना होता है, एल्यूमिनियम एवं मैग्नीशियम की बहुलता होती है। काली मिट्टी में क्या क्या पाया जाता है ये आपको पूछ सकते हैं। तो इसमें होता है आयरन होता है, इसमें चूना पाया जाता है, एल्यूमिनियम की मात्रा होती है और मैग्नीशियम की मात्रा होती है। इस मिट्टी का काला रंग, इसको काला रंग क्यों पड़ा, मतलब ये काली क्यों होती है? तो इसको होती है टिटेरीफेरस मैग्नेटाइट, ये एक जीवाणु होता है। इसके ये जीवाश्म क्यों ह्यूमंस की उपाधि के उपस्थिति के कारण इसको काला रंग है। क्या नाम याद रखना है? टिटेफिरस मैग्नेटाइट। क्या? टिटेफिरस मैग्नेटाइट के कारण इसको काला रंग प्राप्त होता है। इस मिट्टी को रेंगुन मिट्टी भी कहा जाता है। कौन सी मिट्टी? रेंगुन मिट्टी। ये काली मिट्टी रेंगुन मिट्टी के नाम से भी जानी जाती है। और इसका जो दूसरा नाम है उसको बोलते हैं लावा मिट्टी। क्या बोलते हैं? लावा मिट्टी। काली मिट्टी के तीन नाम हो गए, काली मिट्टी, रेंगुन मिट्टी और लावा मिट्टी। इन तीनों नाम से इसको जाना जाता है। कपास की खेती के लिए यह सर्वाधिक उपयुक्त है। किसकी? कपास की खेती। और सबसे ज़्यादा कपास की खेती कहाँ होती है? मध्य प्रदेश या जो महाराष्ट्र में होती है। महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, इनमें कपास की खेती होती है। सबसे ज़्यादा कपास की खेती किस मिट्टी में होती है? तो ये बोलते हैं काली मिट्टी। काली मिट्टी में कपास की, इसको कपास की खेती भी या कपास की मिट्टी भी बोला जाता है काली मिट्टी को। अंततः इसे काली, देखिए काली कपास की मिट्टी भी कहा जाता है। कौन सी मिट्टी? काली कपास की मिट्टी। अन्य फसलों में जैसे गेहूं, इसमें कपास तो होता ही है, कपास के साथ ही गेहूं, ज्वार, बाजरा आदि को उगाया जाता है। क्या क्या आया? गेहूं, ज्वार, बाजरा और जो कपास, इसको कपास। देखिए काली मिट्टी के चार नाम हो गए, काली मिट्टी, रेंगुन मिट्टी, लावा मिट्टी और काली कपास की मिट्टी। तो चलिए नेक्स्ट दूसरा देख, तीसरा देखते हैं हम लाल मिट्टी, जिसको रेड soil बोलते हैं। लाल मिट्टी मतलब रेड soil, ये लाल, पीली एवं चॉकलेटी रंग की होती है। यहाँ पे आपको दिखाया गया है लाल मिट्टी। कौन कौन से कलर होते हैं इसको? लाल, पीली और चॉकलेटी। शुष्क और तरल जलवायु से प्राचीन रवेदार और परिवर्तित चट्टानों की टूट फूट से, यह भी परा जो चट्टानें होती हैं उनके टूट फूट से निर्माण होती है। और ये अगर इस मिट्टी में पानी, ये पानी के संपर्क में आ जाए तो इसका कलर जो हल्का सा पीला हो जाता है, ये हल्की सी पीली दिखाई देती है। अगर जो लाल मिट्टी है इसका अगर संपर्क पानी से आता है तो ये हल्की सी पीले रंग की दिखाई देती है। इस मिट्टी में लोहा क्या क्या पाया जाता है? लोहा, एल्यूमिनियम और चूना। लाल मिट्टी में कौन कौन से घटक पाए जाते हैं ये पूछ सकते हैं। तो कौन कौन सा इसमें पाया जाता है? लोहा, एल्यूमिनियम और चूना। खासकर पूछा जाता है अगर bharat ki mitti ke baare mein अगर आपको क्वेश्चन पूछा गया तो पहला पूछेंगे इसका कलर, जिसका रेड कलर, इसको कलर क्यों पड़ा। दूसरा ये पूछ सकते हैं इसमें कौन कौन से घटक पाए जाते हैं। और तीसरा क्वेश्चन आने की संभावना होती है कि किस किस एरिया, किस किस क्षेत्र में पाया जाता है या किस किस राज्यों में पाया जाता है। तो लोहा, एल्यूमिनियम और चूना। भारत में ये मिट्टी उत्तर प्रदेश, बुंदेलखंड से लेकर दक्षिण के प्रायद्वीप तक पाई जाती है। आपके क्या क्या है? उत्तर प्रदेश और बुंदेलखंड, ये दो ऑप्शन याद रखना है। काली लाल मिट्टी कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश और बुंदेलखंड में पाई जाती है। लाल मिट्टी के बारे में और क्या है? इस मिट्टी में कौन कौन सी फसलें होती हैं? इस मिट्टी में बाजरा, बाजरा की फसल अच्छी से पैदा होती है, किंतु गहरे लाल रंग की मिट्टी कपास, गेहूं, दाल, मोटे अनाज के लिए उपयुक्त है। किस किस के लिए? लाल मिट्टी में क्या क्या पाया जाएगा? बाजरा और कपास की, जो कपास नहीं होता इसमें मिट्टी, कपास कहाँ होता है? अभी हमने देखा काली मिट्टी में कपास सबसे ज़्यादा होता है। बाजरा लाल मिट्टी, गेहूं, दाल, मोटे अनाज के लिए लाल मिट्टी होती है। तो चलिए नेक्स्ट, चौथी है लेटेराइट मिट्टी। सफ़ेद लेटेराइट की उर्वरता सबसे कम होती है। उर्वरता का मतलब होता है पोषण। इसका जो फसलों के लिए जो पोषण होता है वो सबसे कम होता है। इसका मतलब यह है कि इसमें खेती सबसे कम होती होगी लेटेराइट मिट्टी में। और क्रोलिन, क्या केओलिन के कारण इसका रंग सफ़ेद होता है। थोड़ा सा आपको सफ़ेद दिख रहा होगा यहाँ पे। किसके कारण होता है? केरो या केओलिन के कारण इसका कलर जो सफ़ेद होता है थोड़ा सा। भूमिगत जलवायु लेटेराइट काफ़ी उपजाऊ होती है। अगर भूमिगत में जलवायु के कारण ये लेटेराइट काफ़ी उपजाऊ होती है, क्योंकि वर्षा काल में लोहे यानी इसमें और क्या पाया जाता है? लोहा और ऑक्साइड जल के साथ घुलकर नीचे चले जाते हैं। क्या होता है, अगर बरसात होती है, जो लोहे और ऑक्साइड इसमें पाया जाता है लेटेराइट मिट्टी में, तो बरसात के कारण लोहा और लेटेराइट नीचे चले जाते हैं और ऊपर जो मिट्टी होगी वो उपयुक्त, काफ़ी उपयुक्त होती है, इसमें काफ़ी उपजाऊ होती है, इसमें फसल बहुत अच्छी होती है। लेकिन बरसात के टाइम में लेटेराइट मिट्टी चाय, इसमें कौन कौन सी खेती होगी? चाय और इलायची की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। लेटेराइट मिट्टी में कौन कौन सी खेती होती है? तो आपको बता दें कि चाय और इलायची की खेती सर्वाधिक उपयुक्त होती है। गहरी लाल लेटेराइट में लोहा और ऑक्साइड तथा पोटास की बहुलता होती है। लाल मिट्टी में क्या क्या पाया जाता है? देखिए, पहले तो पाया जाता है लोहा ऑक्साइड, दूसरा पाया जाता है लोहा ऑक्साइड पाया जाता है और दूसरा पोटास। क्या क्या पाया जाता है? लोहा, जो लोहा ऑक्साइड और पोटास। इसकी उर्वरता कम होती है, लेकिन निचले भाग में कुछ खेती की जा सकती है। निचले भाग में कुछ खेती की जा सकती है। इसमें और क्या है? इसका निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता एवं शुल्क के क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न विशेष परिस्थितियों में होता है। मानसून के कारण इसका निर्माण होता है। इसमें आयरन और सिलिका की बहुलता होती है। देखिए, लेटेराइट मिट्टी में सबसे ज़्यादा हमने जो देखा है घटक कौन कौन से पाए जाते हैं, तो इसमें पाया जाता है आय-, आयरन, सिलिका और पीछे क्या क्या देखा हमने, पीछे देखा लोहा ऑक्साइड, पोटास, इनकी इसमें पाया जाता है। चार से हो गए। सेलो, टूट फूट से जो सेलो होती है, जो पर्वत की जो सेलो होती है, उनके टूट फूट से निर्माण होने वाली इस मिट्टी को गहरी लाल लेटेराइट, सफ़ेद लेटेराइट, इसके दो प्रकार होते हैं, गहरी लाल लेटेराइट, सफ़ेद लेटेराइट और भूमिगत तजलवाही लेटेराइट के रूप से वर्गीकृत किया जाता है। इसके भाग पड़ते हैं तीन।
गहरे लाल लेटेराइट में लोहा जो सबसे ज़्यादा लाल कलर को होगी यहाँ पे, इसमें लोहा पोटास की बहुलता होती है, इसकी उर्वरता सबसे कम होती है, लेकिन निचले भाग में कुछ खेती की जा सकती है, जो हमने पीछे देखा। तो इस वीडियो में हमने क्या देखा, चार प्रकार के मिट्टी देखी। पहले कौन सी देखी, तो पहले हमने देखी यहाँ पे कौन कौन सी देखी हमने पहले, तो इसमें पहले देखी हमने जलोढ़ मिट्टी देखी, कहाँ पाई जाती है, क्या कौन कौन से घटक इसमें होते हैं, कौन कौन से एरिया में होती है और क्यों उपजाई होती है। दूसरा है काली मिट्टी, इसके अलग अलग नाम हमने देखे। फिर हमने देखा लाल मिट्टी और फिर हमने देखा लेटेराइट मिट्टी। तो इस हम इस वीडियो में हमने क्या देखा, भारत की मिट्टियाँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, और इस वीडियो को शेयर करें, और अगर ऐसे ही वीडियो और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.